नमस्कार दोस्तों बात करते हैं करक राशी की यदि आपकी राशी करक राशी है और आपका स्वास्ते बहुत जादा खराब है जिसकी वज़ा से आपका कोई भी कारे सही से नहीं चल पा रहा है और उसकी वज़ा से आपको बहुत जादा कर्ज हो गया है और आपका कर्ज निबटने का नाम नहीं ले रहा है या फिर कर्ज कम नहीं हो रहा है जिसकी वज़ा से आपको टेंशन और बहुत सारे प्राब्लम क्रियेट हो रही है यदि आप चाहते हैं कि आपको इनसे जल्दी ही निजाद मिल जाए तो आप पलास के फूलों की पूजा कर सकते हैं पलास के फूलों की पूजा कीजिए और उन फूलों को अपने पास रख लीजिए और ऐसा करने से आपकी जो स्वास्ते है और आपका जो भी कर्ज है वे जल्दी ही मुक्त होने लगेगा जैसे जैसे आपका स्वास्ते ठीक होगा वैसे वैसे आपका कर्ज भी ठीक होने लगेगा यानि कि कम होने लगेगा अक्सर देखा जाता है कि करकर आशीवानों के यदी कोई बिमारी घेर लेती है तो ये लंबे समय तक के लिए गिरे रह जाते हैं यदी वे चाहते हैं कि कोई भी बिमारी उन्हें लंबे समय तक ना घेरे और उनकी बिमारी जल्दी ही ठीक हो जाए कोई भी बिमारी ना रहे और निरोग रहे हमेशा तो इसके लिए जरूरी है कि वे पलास के पौधे की पूजा करें यदि आप पलास का पौधा अपने घर रखते हैं और उसकी पूजा करते हैं और पूजा करने के बाद उसका एक पता तोड़ कर लेकर और अपने पौकिट में या फिर अपने पर्स में रख सकते हैं ऐसा करने से आपके उपर जो भी धन से संबदित परिशानिया है या फिर कोई भी रोग है जो आपको सता रहा है पर जड़ी ही तूर हो जाएगा या असान सा उपाय आपके सिंदगी में खुशना लगा रहा सकता है यदि आप करते हैं तो क्योंकि कोई भी उपाय करने से ही सफलता मिलती है बिना करने से नहीं अगर आप सोचते रहेंगे तो कभी भी महकारे सही से नहीं उपाएगा यदि आप उपाय करते हैं तो आपक को अच्छा बनाईए मेरी इस पीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलेंगे